तो ये मंच्छा थी पंजाब सरकार की वो ये हमेशा कहते थे कि पंजाब के लॉजट की जो तुलना है वो उत्तरपरदेश से करते थे और बहार से करते थे आज किसी पुलिस वाले को मारा नहीं जा रहा दिन देहारे पूरे दिन में किस परकार से एक जो गैंक्स्टर है वो पुलीस को मारके चले जाते हो यह पहली दुर गटना नहीं है इससे पहले भी हमारे लोग जैतो में ऐसी गटना हुई नकोदर में ऐसी गटना हुई और जिनके पास स्क्यूरेटी है जानी उनको मारा गया जानी की कहने का मतलब यह है कि पुलिस का डर पंजाब से वर्दी का जो डर होता था कही खौफ था जो पुलिस की वर्दी देखके पंजाब पुलिस की वर्दी देखके गैंक्स्टर जो गलत लोग थे वो डरते थे आज वो डर उटकेया है मेरे को लगता है कि अगर इसी परकार से चलता रहा तो एक दिन पुलिस से कंट्रोल नहीं होगा तो मेरी दोबारा फिर मेरी गुजारेश है आदरिया मुख मंत्री से और पंजाब के डी जी पी से काइनली अपनी पंजाब पुलिस को आकार उनकी पीट पे खड़े हों और उनको बताएं कि जिस परकार से आप लोगों ने टेरोरिजम के समय आपने वो समय कंट्रोल किया था ये वो ही समय बनता जा रहा है आओ आगे भड़कर हम लड़ाई लड़े और इन जो तमाम चीजों को इनको पकड़े लेकि जो पंजाब पुलिस दावा करते की हमारा तो क्राइम रेट बहुत कम है बागी राज्यों से तुलना करें तो ब बता दीजिए कि जिसमें जिसके पास पुलिस कर्मचारियों उसको गोली मार के लोग चलेगे ऐसी मेरे को दुरगटना नहीं हां क्राइम रेट होगा क्योंकि बड़े स्टेट है हमारा चोटा सा स्टेट है हमारे 117 विदान सबाइब वहां पर 400 विदान सबाइब दाइसो सबसे बड़ा ज्यादा कराइम पंजाब के अंदर अब हमाचल के अंदर आप कराइम की उत्तर परदेश कराहां की तुलना कर लो इतना सा राज्या है 70 सीट वाला चोटे से राज्या में इतना की वो नयुकि सबढ़े वाली है तो देखो मेरे को पंजाबियों के उपर पूरा गर्व है पंजाबी मान समाने में किसी कमी नहीं छोड़ते हैं पंजाबी अगर दुश्मन भी घर आ यह तो राहूल गांदी आ रहा है यह तो वह परवार आ जन्होंने हमेशा सिखों के साथ खड़े रहें चाहे परदान मंत्री जी मनमोन सिंग जी बात कर लें चाहे ग्यानी जैल सिंग जी की पहले देश के राश्ट्रपती की बात कर लें लेकिन महनमान निवाजी में पंजाब के लोग माने जाते हैं चाहे किसी को अच्छा कोई ल लेकिन मेरे को लगता है कि हर पंजाबी का यह रहता है कि नहीं हमेरे परदेश में आया है कोई ऐसी बात नी होनी चाहिए बदलाव है बदलाव बदलाव आरे हैं ज़िदो मंत्री नुँ सम्झान लग दी है कही थाथ दर जरूरत भी है पर बहुत छेती जल्द ही होरी है पॉर्टफोलियो दे वेच्छ आ मैंनू लग दा कि छे मिने एक मंत्री नुँ आवगा मंत्रा लेया सम्झान ते लग जान द जड़े आफिसर सहबान ने वो समझे नहीं ओन दे तो मेरी सरकार नुँ एक उजारिश है बाकी यह उन्हारी आप दी मर्ची है मैं कमा भी है नहीं पोर्टफोलियो के उचेंज करता कोई ना कोई कमजोरी नजर आई होनी है इस करके फोटफोलियो चेंज करता पर इक व्य लेट होई है कारवाई लेट होई है ओदो ही करनी चाही दी सी होने नहीं पता सी का कि जंता दे विच जेड़ा इनने पहले दिनों एक मखोटा बनाया व्यासी कि असी जीरो टॉलरेंट हगी है सडी करप्शन दे उते पहला बंदा फड़े आएको मैसेज दिता कि देखो इ नोरी वाइस रिकॉर्डिंग आगी मैसेज़ेज आगे वो सारा उसे दाएरे चा गया ते असी द्रॉला पाया आज सतर भी नहीं बलाया गया शेशन इसकर खी नहीं बलाया गया कि दोवारे ऑपोजेशन फिर लड़ा ही लड़ेगी परताब सिंग बाजवा साब भी दा सक दे मैं नो उस बारे कोई किसे परकारदी जान करी नहीं है कि ओकेड़े दो मंतरी ने लेकिन ए लेट किता गया और केवल केवल स्टीवे ना गाल नी बनेगी हम स्टीवे से क्यों खुश है हमारे बहुत से लोग बहुत से लोगों को कर दिया बिना शबूत के अंदर कर दिया आपके बास ना कोई तत्य है ना कोई सबूत है ना कोई गाल ना बात है जी रे खलाब सबूत है फेर ऑरी कल्ये सीपहा ना गळ नहीं चलनी अगर वाके ही जीरो टॉ fragrance है तुसा ही बिलकूल टुसा ही कोई officer से बान फड़ रहे हो चंगी गाल लेकिन जिनों तुसी यह हुजी जिरो टॉलरेंस जी घल करने है फिर शरारी करप्शन दे मुद्धे आया है देनों ओडे ते मकदमा दर्ज होके और इनकोरी होनी चाहिए फता नहीं जिसमार कुई जानकारी नहीं है चंगी गाला है और अंधी क्यों दागा। जुलिद्व मंतरी थे जिन मेधारी दार्यी थी भूडरी को बाहरतों एंगे जुए मेरी में इसेस काम कर दी रही कोईूं कि विए सबस्क्राइब करें ना की गा तुसी बॉर्डर ते थोडि़ आवर सीगी बॉर्डर स्कुरिटी फोर्सेज ऊस दिन मैं देशने गरह मंत्री सब्डाइ वी विदानी से तेह रहा सिगा बार्डर सेक्योरिटी फोर्स 25 बदन देनाल की फरक मैंने तुसी बॉर्डर क् कि स्टेट दे विच पिजा किलो मिटर दे दाइरे दे भी है सब किते भी जा सकती है बिल्कुल एसाधे स्टेट राइट से डाका है बॉडर दी इस रुख्या करनी चाहिए